हेलो दोस्तों, welcome back to my channel. तो दोस्तों आज हम देखेंगे Class 10 साइंस में इंपॉर्टेंट चैप्टर Chemistry का periodic Classification of Elements, जो आपके CBSE term 2 exam 2022 के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और गाइज आपको पता होना चाहिए कि ये चैप्टर जो है आपका है periodic Classification of Elements complete आ रहा है आपके CBSE term 2 के लिए, ठीक है, जो कि काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और इससे क्वेश्चन भी आपके काफ़ी रहेंगे, ठीक है। तो चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं बिना लेट किए हुए। तो चलिए फ्रेंड स्टार्ट करते हैं हम लोग टॉपिक नंबर 1 से। पहला टॉपिक हम लोग का है डोबेनियर्स ट्रायड, ठीक है। डोबेनियर्स एक साइंटिस्ट है और जिस समय डोबेनियर्स काम कर रहा था एलिमेंट को क्लासीफाई करने का, उस समय लगभग 30 से ज़्यादा एलिमेंट मौजूद था, ठीक है, यानी 30 एलिमेंट हम लोग का उस समय प्रेजेंट था। जिसमें डोबेनियर्स ट्राई कर रहा था एलिमेंट क्लासीफाई करने का, उस समय लगभग 30 एलिमेंट प्रेजेंट था, ठीक है, खोजा जा चुका था, ठीक है, डिस्कवर किया गया था। और सबसे इंपॉर्टेंट है, जब डोबेनियर्स ने ट्राई किया एलिमेंट क्लासीफाई करने का, उसका जो मेन बेसिस था, उसका मेन जो बेसिस था वो क्या था, इंक्रीजिंग एटॉमिक मास पे उस एलिमेंट को अरेंज किया था, ठीक है। उसका मेन बेसिस क्या है, इंक्रीजिंग एटॉमिक मासेस, ठीक है, के आधार पर, के बेसिस पर अपने एलिमेंट को, जो 30 एलिमेंट से ज़्यादा एलिमेंट उसमें था, उसको अरेंज किया था, ठीक है, उसको क्लासीफाई करने का कोशिश किया था डोबेनियर्स ने। अब हम समझते हैं ये ट्रायड क्या था, ठीक है। ट्रायड बहुत इंपॉर्टेंट है आपका। ट्रायड क्या होता है, उन्होंने क्या किया था, तीन तीन एलिमेंट का ग्रुप बनाया था, ठीक है, तीन तीन एलिमेंट का ग्रुप बनाया था, उसको ट्रायड कहा गया, ठीक है। जैसे मान लेते हैं कि ए हो गया एक एलिमेंट, सेकंड एलिमेंट बी हो गया और थर्ड एलिमेंट क्या हो गया, सी हो गया। उन्होंने एक मेथड निकाला, ठीक है। सबसे इंपॉर्टेंट यहाँ पर यह है कि अगर जो ये फर्स्ट एलिमेंट आपको दिख रहा है, ठीक है, ए, और जो लास्ट एलिमेंट थर्ड एलिमेंट दिख रहा है उसका, ठीक है, दोनों के मास को एवरेज निकाला जाए, यानी ए और सी का एवरेज निकाला जाए, ए और सी को जोड़ दिया जाए, ठीक है, और इसका एवरेज निकाला जाए, तो बीच वाले एलिमेंट का मास निकल जाता है, ठीक है। उन्होंने ये तरीका बताया और इसको हम लोग क्या बोला गया, ट्रायड, ठीक है, डोमिनेंस ट्रायड कहा गया, ठीक है। अब इसका कुछ एग्जाम्पल हम देखते हैं, आपको समझ में अभी आ जाएगा तुरंत, ठीक है। चलिए फ्रेंड्स को मैं एग्जाम्पल से क्लियर करता हूं। एक हम ट्रायड लिए, ठीक है, फर्स्ट हम रखे हैं लिथियम को, सेकंड रखे हम सोडियम को और थर्ड रखे हम लोग पोटेशियम को, ठीक है। लिथियम का एटॉमिक मास होता है 6.9 और पोटेशियम का होता है 39। अब इस दोनों को हम ऐड करेंगे तो ये आएगा हम लोग का 45.9। अब इसको हम क्या करेंगे, एवरेज निकालेंगे, दो से डिवाइड करेंगे, ठीक है फ्रेंड, दो से डिवाइड करेंगे इसको, तो ये हो जाएगा दो दूना चार, ठीक है। उसके बाद ये हो जाएगा हम लोग दो दूना चार हो जाएगा, और यहाँ से हो जाएगा दो नौ अट्ठारह हो जाएगा, दो पच्चीस दस, यानी कि लगभग लगभग कितना आ गया हम लोग का तेईस, कितना आ गया हम लोग का तेईस आ गया। जो आप देख रहे हो कि सोडियम कितना होता है हम लोग का तेईस होता है, ठीक है। यानी फर्स्ट एलिमेंट, ठीक है, ट्रायड का जो फर्स्ट एलिमेंट है लिथियम और ट्रायड का जो थर्ड एलिमेंट है पोटेशियम, इस दोनों का अगर हम लोग मास का एवरेज लिया जाए, ठीक है, तो बीच वाला जो एलिमेंट है उसका मास निकल जाता है, ठीक है। ऐसा उन्होंने क्या किया, एक मेथड फाइंड किया, निकाला, ठीक है। उसको हम लोग क्या बोला गया, डोबेनियर्स ट्रायड कहा गया, ठीक है। I hope आपको ये समझ में आ गया होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग। यहाँ पर कुछ टेबल दिखाया गया, ठीक है, एक टेबल दिखाया गया है, इसमें आपको कुछ ग्रुप ऑफ एलिमेंट यहाँ शो किया गया है ट्रायड को, ठीक है। इसमें आपको पता करना है कि कौन सा ग्रुप इसमें डोमिनेंस ट्रायड को फॉलो करता है, ठीक है। आपको कुछ नहीं करना है, फर्स्ट एलिमेंट जो दिख रहा है, ठीक, ग्रुप ए में नाइट्रोजन का, ठीक है, और आर्सेनिक का, इसको दोनों को, दोनों को जो मास इसको ऐड करना है और दो से डिवाइड करना है और देखना है कि ये बीच वाला पार्ट आता है, ठीक है। अगर आ जाता है इकतीस तो समझो ये डोमिनेंस ट्रायड को फॉलो करता है, ठीक है। उस प्रकार से आपको चेक करना है यहाँ पर कैल्शियम को, ठीक है, और बेरियम को, दोनों का मास को ऐड करना है और दो से डिवाइड करना है। अगर बीच वाला पार्ट आ गया हम लोग का तो डोमिनेंस ट्रायड होगा, अदरवाइज नहीं होगा, ठीक है। ठीक इसी प्रकार फ्रेंड आप चेक कर सकते हो ग्रुप सी में जो एलिमेंट दिया गया है क्लोरीन और आयोडीन, दोनों को जो मास नंबर दिया गया ठीक है, उसको ऐड करना है और ऐड करने के बाद दो से डिवाइड करना है, ठीक है। और डिवाइड करने के बाद देखोगे कि ये बीच वाला पार्ट आता है कि नहीं, ठीक है। अगर आ गया तो समझो ये क्या है, डोमिनेंस ट्रायड को फॉलो करता है, अदरवाइज डोमिनेंस ट्रायड को फॉलो नहीं करेगा, ठीक है। बस इतना सा आपका रूल है डोमिनेंस ट्रायड का। चलिए आगे समझते हैं हम लोग न्यूलैंड्स लॉ ऑफ ऑक्टेव्स। तो जिसमें न्यूलैंड्स एलिमेंट को क्लासीफाई कर रहा था उसमें लगभग छप्पन एलिमेंट से ज़्यादा एलिमेंट उसमें मौजूद था, ठीक है। और इसका भी जो बेसिस था क्लासीफाई करने का वो सेम था, इंक्रीजिंग एटॉमिक मास के आधार पर, के बेसिस पर उन्होंने एलिमेंट को क्लासीफाई किया, ठीक है। और उन्होंने क्या किया था, सबसे पहले जो लोवेस्ट एटॉमिक मास होता है जैसे हाइड्रोजन से थोरियम तक लिया था, ठीक है। और उन्होंने क्या देखा, सबसे इंपॉर्टेंट उन्होंने प्रॉपर्टीज क्या देखा कि हर एट एलिमेंट, ठीक है, का जो प्रॉपर्टीज था वो सेम हो रहा था फर्स्ट एलिमेंट के, ठीक है। इसी को कहा गया न्यूलैंड्स लॉ ऑफ ऑक्टेव्स। क्योंकि जिस प्रकार से जो संगीत का जो टोन होता है ना, जो संगीत का जो रिदम होता है, ठीक है, सारे गा मा पा धा नी सा, ठीक है, तो इस प्रकार से रिपीट होता है, ठीक है, रिपीट होता है ना। जो आपका फर्स्ट एलिमेंट होता है, फर्स्ट आपका टोन है संगीत का सा, ठीक है, सा से स्टार्ट होगा सा, ठीक है, रे गा मा, ठीक है, पा धा, नी, ठीक है, फिर ये सा आ जाएगा यहाँ पर। तो एट एलिमेंट का जो प्रॉपर्टीज है, ठीक है, एट एलिमेंट का जो प्रॉपर्टीज होगा, ठीक है, वो सिमिलर शो करेगा फर्स्ट एलिमेंट के प्रॉपर्टीज से, ठीक है। इसी को कहा गया न्यूलैंड्स लॉ ऑफ ऑक्टेव्स। चूंकि ये संगीत का जो टोन होता है ना, आवाज़ होता है, जो रिदम होता है, उसको फॉलो कर रहा था, इसीलिए उन्होंने क्या नाम दिया, न्यूलैंड्स लॉ ऑफ ऑक्टेव्स, ठीक है। अगर हम लोग न्यूलैंड्स के ऑक्टेव रूल के हिसाब से चेक करेंगे तो लिथियम का जो प्रॉपर्टीज है, ठीक है, लिथियम का जो प्रॉपर्टीज है सोडियम एलिमेंट के प्रॉपर्टीज से मैच करता है, ठीक है, सेम हो जाता है, क्योंकि सोडियम जो है एट एलिमेंट है आफ्टर लिथियम, ठीक है। सिमिलरली आप देखोगे बेरिलियम का जो एलिमेंट है, ठीक है, बेरिलियम जो एलिमेंट है उसका जो प्रॉपर्टीज है वो सेम हो जाता है, ठीक है, किसके, मैग्नीशियम के। यहाँ पर हम लोग का एक टेबल दिया गया है न्यूलैंड्स ऑक्टेव का, ठीक है। इसमें आपको देखो टॉप में दिया गया है नोट्स ऑफ म्यूजिक, ठीक है। इसमें क्या लिखा हुआ है, सा रे गा मा पा धा नी, ठीक है, और फिर क्या आएगा, सा आएगा। तो यहाँ पर आप देखोगे जो फर्स्ट एलिमेंट आप देखोगे, ठीक है, फर्स्ट एलिमेंट क्या हम लोग का हाइड्रोजन है, ठीक है, और एट जो एलिमेंट है, आठवां जो एलिमेंट है फ्लोरीन, ठीक है, ये फ्लोरीन, दोनों का प्रॉपर्टीज क्या होगा, सेम होगा, किसके अनुसार, न्यूलैंड्स के, न्यूलैंड्स के ऑक्टेव रूल के हिसाब से, ठीक है। उसी प्रकार आप देखोगे hydrogen, fluorine, chlorine, cobalt and nickel और ब्रोमीन, इस सभी का जो प्रॉपर्टीज होगा सेम होगा, ठीक वैसे जैसे कि हाइड्रोजन का प्रॉपर्टीज होता है, ठीक है। उसी प्रकार आप यहाँ देखोगे लिथियम हो गया, सोडियम हो गया, पोटेशियम हो गया, कॉपर हो गया, रुबिडियम हो गया, सभी का सेम प्रॉपर्टीज होगा, ठीक है। उसी प्रकार आप देखोगे barium, magnesium, calcium, zinc, strontium, सबका प्रॉपर्टीज क्या होगा, सेम होगा। और वैसे ही हम लोग आगे चल के चेक कर सकते हैं, ठीक है। चलिए मोस्ट इंपॉर्टेंट गाइस आपका ड्रॉबैक, ठीक है। ड्रॉबैक जो आपका है काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम के लिए, और यहाँ से क्वेश्चन फ्रेंड रहेंगे, ठीक है। पहला ड्रॉबैक हम चेक करते हैं न्यूलैंड्स का। तो ये जो रूल है, लॉ ऑफ जो ऑक्टेव है, ठीक है, ये सिर्फ एप्लीकेबल है कहाँ तक, कैल्शियम तक ही एप्लीकेबल है। और कैल्शियम के आगे जो एलिमेंट है, कैल्शियम के आगे का जो एलिमेंट है, ठीक है, ये कभी भी सिमिलर प्रॉपर्टीज शो नहीं करता है, ये देखा गया, ठीक है। यानी जो एट एलिमेंट है, फर्स्ट एलिमेंट के प्रॉपर्टीज को सेम नहीं कर पाता है कैल्शियम के आगे के एलिमेंट, ठीक है। चलिए अब देखते हैं हम लोग सेकंड ड्रॉबैक, न्यूलैंड्स का सेकंड ड्रॉबैक बहुत इंपॉर्टेंट है। जिसमें न्यूलैंड काम कर रहा था उसमें करीबन नेचर में छप्पन एलिमेंट मौजूद थे, ठीक है, एग्जिस्ट कर रहे थे नेचर में। लेकिन बाद में आगे जाके भविष्य में इससे ज़्यादा एलिमेंट के डिस्कवरी हो जाता है, खोज हो जाता है, और इन नए एलिमेंट जो डिस्कवर हुए थे उनको सजाया गया, अरेंज किया गया, एटॉमिक मास के इंक्रीजिंग ऑर्डर में रखा गया, ठीक है।
उसको क्लासीफाई किया गया उस एलिमेंट को जो नए एलिमेंट डिस्कवर हुए थे। लेकिन क्या देखा गया कि ये जो इसका जो प्रॉपर्टीज़ था, ठीक है, वो law of Octave के हिसाब से फिट नहीं कर रहा था, यानी यहाँ पर न्यूलैंड्स का जो law of Octave था फेल कर गया, ठीक है। ये हम लोग का सेकंड ड्रॉबैक था न्यूलैंड्स का। चलिए आगे जानते हैं हम लोग न्यूलैंड के थर्ड ड्रॉबैक के बारे में, ठीक है। अगर आप न्यूलैंड के टेबल को चेक करोगे, ठीक है, उसको चेक करोगे, उसमें क्या किया गया, दो एलिमेंट को एक ही स्लॉट में रखा गया है, एक ही स्लॉट में सेम स्लॉट में रख दिया गया है। जैसे कि आप देखोगे कोबाल्ट और निकल को कहाँ रखा गया है, कैल्शियम, फ्लोरीन, क्लोरीन और ब्रोमीन के स्लॉट में रखा गया है, जो कि डिफरेंट प्रॉपर्टीज शो करता है, ठीक है। तो ये भी इसका एक क्या है, ड्रॉबैक है। अब देखेंगे गाइस हम लोग न्यूलैंड का फोर्थ ड्रॉबैक जो कि इंपॉर्टेंट है, आयरन जिसका जो प्रॉपर्टीज है कोबाल्ट और निकल से मैच करता है, लेकिन आयरन को बहुत दूर रखा गया है इन एलिमेंट से उसके टेबल में, ठीक है। यहाँ पर भी फेल कर जाता है न्यूलैंड्स का लॉ। तो फ्रेंड अगर हम लोग इसको ऑब्जर्व करें तो अगर हम पाएंगे कि जो न्यूलैंड्स का law of Octave है, ठीक है, वो काफ़ी अच्छा है लाइटर एलिमेंट के लिए, जो हैवियर एलिमेंट है उसके लिए बिल्कुल भी फॉलो नहीं करता है, यहाँ पर वो फेल कर जाता है। तो ये सब क्या था, उसका न्यूलैंड का ड्रॉबैक था, उसका लिमिटेशन था। अब गाइज आपका नेक्स्ट टॉपिक है, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, ध्यान से पढ़ना, ठीक है, मेंडलीफ periodic table, और आपके एग्जाम के लिए भी काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो मेंडलीफ जिस समय एलिमेंट क्लासीफाई कर रहा था, ठीक, उसमें उसके समय लगभग 63 एलिमेंट प्रेजेंट था नेचर में, ठीक है। उन्होंने एग्जामिन किया, रिलेशनशिप निकाला एटॉमिक मासेस ऑफ एलिमेंट्स और उसके फिजिकल और केमिकल प्रॉपर्टीज़ के बीच में, ठीक है। और उन्होंने क्या दिया, एक लॉ दिया जिसका नाम है पीरियोडिक लॉ। पीरियोडिक लॉ बोलता है द प्रॉपर्टीज ऑफ एलिमेंट, ठीक है, जो प्रॉपर्टीज ऑफ एलिमेंट जो होता है are the periodic function of their atomic masses, यानी एलिमेंट का जो प्रॉपर्टीज है और पीरियोडिक फंक्शन होता है एटॉमिक मासेस के, उसको बोलते हैं हम लोग पीरियोडिक लॉ। मेंडलीफ की periodic table देखोगे उसमें जो वर्टिकल कॉलम है, ठीक है, वर्टिकल कॉलम को हम लोग ग्रुप बोलते हैं, क्या बोलते हैं, ग्रुप, ठीक है। और ग्रुप कितना है हम लोग का है, 8 ग्रुप है, ठीक है, 8 ग्रुप है। और हॉरिजॉन्टल जो रो है उसको बोला गया पीरियड्स, ठीक है। और कितने पीरियड्स है, 6 पीरियड है, ठीक है।
तो ये आपका देख रहे हो मेंडलीफ का periodic table है, ठीक है। यहाँ देख रहे हो इस प्रकार से इसको ग्रुप में आठ ग्रुप में डिवाइड किया गया है और सिक्स पीरियड में बांटा गया है, ठीक है। अब गाइस आपके एग्जाम में क्वेश्चन रहता है achievement of Mendeleev periodic table से, ठीक है। यहाँ से आपका क्वेश्चन बन के आता है एग्जाम में फ्रेंड, ठीक है, achievement of Mendeleev periodic table से। तो मेंडलीफ का फर्स्ट एडवांसमेंट है गाइस एनोमली, ठीक है। देखो इसमें क्या होता है, स्लाइटली ग्रेटर एटॉमिक मास जो है, ठीक है, एलिमेंट का, उसको पहले रखा गया है स्लाइटली लोअर एटॉमिक मास के, ठीक है। अगर इसके सीक्वेंस को इन्वर्ट कर दिया जाए, ठीक है, इन्वर्ट कर दिया जाए, तब भी इन एलिमेंट का जो प्रॉपर्टीज है, ठीक है, सिमिलर प्रॉपर्टीज है, उसको ग्रुप किया जा सकता है, एक साथ ग्रुप किया जा सकता है, ठीक है। ये सबसे बड़ा एडवांसमेंट है मेंडलीफ का। जैसे आप यहाँ देखोगे कोबाल्ट, ठीक है, कोबाल्ट का एटॉमिक मास कितना होता है, 58.9 है। ये पहले आया है किससे, निकेल से, जिसका एटॉमिक मास कितना होता है, 58.7 है। और दोनों का प्रॉपर्टीज क्या हम लोग का सेम है, इसको हम आराम से ग्रुप कर सकते हैं। अब नेक्स्ट अचीवमेंट है गाइस मेंडलीफ का, जो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अगर आप चेक करोगे मेंडलीफ का periodic table को, ठीक है, उसमें कुछ गैप है, ही लेफ्ट सम गैप, और इस गैप को उन्होंने क्या किया है, संस्कृत न्यूमरल से रिप्रेजेंट किया है। जैसे इक्का, इक्का मतलब वन होता है, जैसे इक्का बोरोन हो गया, इक्का एल्युमिनियम हो गया, इक्का सिलिकॉन। ये जो एलिमेंट है उस समय मेंडलीफ समय डिस्कवर नहीं हुआ है, लेकिन उन्होंने क्या किया, इन एलिमेंट को प्रेडिक्ट किया, अनुमान लगाया, ठीक है, कि इसके जगह ये ये एलिमेंट आ सकता है, और बाद में जब डिस्कवर हुआ तो एग्जैक्ट उसी पोजीशन पे उस एलिमेंट को रखा गया। जैसे इक्का बोरोन की जगह आ गया स्कैंडियम, ठीक है, इक्का एल्युमिनियम की जगह आ गया गैलियम, इक्का सिलिकॉन की जगह आ गया जर्मेनियम। तो ये बहुत बड़ा अचीवमेंट है मेंडलीफ का। अब नेक्स्ट अचीवमेंट है गाइस नोबल गैसेस में मेंडलीफ का, कमाल का अचीवमेंट कहा जाएगा, ठीक है। जिस वक्त मेंडलीफ काम कर रहा था उसमें जो नोबल गैसेस थे, जो इनर्ट गैस बोलते हैं, ठीक है, जैसे हीलियम हो गया, नियॉन हो गया, आर्गन हो गया, ये डिस्कवर नहीं हुआ था, ये डिस्कवर बाद में हुआ। और सबसे इंपॉर्टेंट ये है कि जब ये डिस्कवर हुआ तो उस समय मेंडलीफ periodic table को बिना डिस्टर्ब किए हुए इन एलिमेंट को एक नया ग्रुप दिया गया, जो एक शानदार अचीवमेंट था मेंडलीफ के लिए।
अब है गाइस हम लोग का ड्रॉबैक, यानी मेंडलीफ का ड्रॉबैक, यानी लिमिटेशन ऑफ मेंडलीफ क्लासिफिकेशन। ये भी आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है एग्जाम के लिए। पहला ड्रॉबैक क्या है? No fixed position of hydrogen in periodic table. Periodic table में, यानी कि मेंडलीफ के periodic table में हाइड्रोजन का जो पोजीशन है फिक्स नहीं किया गया है। जैसे कि हाइड्रोजन जो एटम है उसका जो प्रॉपर्टीज है अल्कली मेटल और हैलोजन से मिलता है। हाइड्रोजन का जो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन है अल्कली मेटल से मिलता है, ठीक है। और सबसे इंपॉर्टेंट, हैलोजन की तरह ही हाइड्रोजन डायएटॉमिक मॉलिक्यूल शो करता है, ठीक है। यानी ये कॉम्बाइन करता है मेटल साथ में और नॉन मेटल से कॉम्बाइन करता है और कोवेलेंट बॉन्ड फॉर्म करता है, ठीक है। तो ये पहला हम लोग का ड्रॉबैक है कि हाइड्रोजन जो होता है उसका एक फिक्स पोजीशन नहीं दिया गया है मेंडलीफ periodic table में, ठीक है। नेक्स्ट ड्रॉबैक है गाइस, इंपॉर्टेंट ड्रॉबैक है, मेंडलीफ के periodic table में आइसोटोप को जगह नहीं दिया गया है। यानी जिस समय मेंडलीफ काम कर रहा था उस समय आइसोटोप डिस्कवर हुआ ही नहीं था, ठीक है। तो फ्रेंड यहाँ पर मेंडलीफ का periodic table फेल कर जाता है, ठीक है। और हम जानते हैं कि आइसोटोप क्या होता है। आइसोटोप वे होते हैं जिस, जिसका जो केमिकल प्रॉपर्टीज होता है वो सेम होता है, लेकिन उसका जो एटॉमिक मास होता है वो डिफरेंट होता है, ठीक है। अगला जो लिमिटेशन है फ्रेंड, वो ये आइडेंटिफाई किया गया कि जो एटॉमिक मास होता है, ठीक है, रेगुलर मैनर में इंक्रीज नहीं करता है one element to next element. So it was not possible to predict how many elements could be discovered between two element. तो ये संभव ही नहीं हो पाता, ये हम लोग प्रेडिक्ट नहीं कर सकते हैं कि दो एलिमेंट के बीच में कितने एलिमेंट डिस्कवर होंगे, ये पता कर पाना, ये प्रेडिक्ट कर पाना आसान नहीं हो सकता, ठीक है। ये आसान नहीं होता है, खास तौर पर जब हम लोग हैवियर एलिमेंट की बात करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर भी जो प्रेडिक्ट, तो यहाँ पर भी जो मेंडलीफ का periodic table है वो फेल कर जाता है, ठीक है। तो ये इसका लिमिटेशन हो गया, ठीक है फ्रेंड। मिलते हैं फिर से हम लोग नेक्स्ट वीडियो में इसी चैप्टर के नेक्स्ट वीडियो लेकर, जो कि एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तब तक के लिए धन्यवाद, जय हिंद।